आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूटूब चैनल पर और आप अगर असम के निवासी है और आपने अगर प्रधान मंत्री आवास योजिना का अगर एपलाई किया है तो कैसे उसे चेक करेंगे जो आपको मिला है या नहीं मिला है बहुत ही आसान तरीका है आप अ जिएम देर न करते हुए है छलते हैं अपने कमप्यूटर स्क्रेन की तरफ और और इस वीडियो का जो है टार्गेट है तो हांडब लाइक पूरा करके इस चैनल को सस्क्राइब करके मुझे support करना ना भूले ज्यादा देर ना करते हुए चलते हैं अपने computer screen की तरह पीम आवास योजना को जो है चेक करने के लिए लिस्ट चेक करने के लिए आपको google crop में आपको type करना होगा pmayg.nic.in को क्लिक करना होगा उसके बाद ऐसा कुछ interface आपके सामने आएगा फिर यहाँ पे आपको आवास soft करके एक option है वह मैं आपको दिखा दोता हूँ यह देखिए आवास soft करके एक option है इस पर करसल ले जाए फिर यहाँ पर report पर आपको जो है क्लिक करना है जैसी आप report पर क्लिक करेंगे फिर आपका सामने जो है कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा यहाँ पर बहुत सारी चीजे हैं जिसमें आपको जो है नीचे की तरफ आकर social audit report आपको मिलेगा h number पर उस पर आपको जो है क्लिक करना होगा उस पर क्लिक करके फिर नीची जो beneficiary detail for verification है इस पर आपको क लिए जो है next video जो है next state के लिए बना दुँगा दूसरे को state के लिए बना दुगा जिसको आपको वीडियो चाहिए फिर यहाँ पर जो है जो detail मांग रहा है वो सवाफ फिल कर दें चलिए हमने यहाँ पे जो है सब डीटेल फिल कर दिया और यहाँ पे जो है दोजर बीस और इकिस का ही स्कीम जो है वह आप सेलेक कीज़े क्योंकि नेया वाला लिस्ट अभी तक अभी तक अवेलबल नहीं हुआ है ठीक है तो यहाँ पे कौन सा प्रधान मंत्री आवास योज देना का लाब मिल पाया है और इसमें उनलों को किस डेट पे आपको जो है आपका सेंचन हुआ है फिर किस डेट में आपको कितना पैसा मिला है और कितने इस्टॉल्मेंट में उनलों को पैसा मिला है तो देखिए यह सब यहाँ पर चेक कर सकते हैं और आप अगर चाहें द तो समिट पर क्लिक करते ही देखिए ऐसा आगिया, फिर यहां पर यह सेम सब्सक्राइब हो चुका है, फिर आप इससे ऑपन करके देख सकते हैं जो आपका नाम यहां पर आया है या नहीं आया है, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सस्क्राइब करें और मुझे प्यार देना न भूले, मिलते हैं अगले वीडियो में